हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, MCC CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं बताने वाला हूं, जैसा कि हर बार आपको बताता हूं इस पेपर में कि परीक्षा ऐप आपको डाउनलोड करना है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। अब डाउनलोड करने के बाद करना क्या है ये इसलिए बता रहा हूं दोस्तों मैं कि एमपी कांस्टेबल जेल प्रहरी का अगर आप टेस्ट सीरीज खरीदना चाहते हैं, जो पेपर लगाना चाहते हैं ऑनलाइन, वो परीक्षा ऐप के माध्यम से आप लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी ये 279 का मिलेगा। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कम 168 में इसको खरीदना तो ये कोड यूज़ कर सकते हैं MCC40। अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं तो दोस्तों 40% का यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, कोई डाउट अगर होता है तो कमेंट कीजिए, पूछ सकते हैं। दोस्तों जितना ज़्यादा पेपर लगाओगे दोस्तों, आप एक पेपर अवश्य लगाइए। मैं पुराने पेपर करवा रहा हूँ, लेकिन एक ऑनलाइन पेपर आप जरूर लगाइए दोस्तों, जिससे आपका फ़ायदा हो सके, आपको मालूम चल सके कि आपकी रैंक क्या लग रही है, कितने नंबर आ रहे हैं, किस सब्जेक्ट में कम है हम, है ना, मैथ्स में किस टॉपिक में कमी है हमारी, है ना, बाकी रैंक से आपको पता चलेगा हम कितने पानी में हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप चाहे तो खरीद सकते हैं, कोड आपको दे रखा है MCC CLASSES 40। आइए स्टार्ट करते हैं हमारा जो पेपर है दोस्तों। आज हम पढ़ेंगे बीस तारीख का, बीस तारीख का बीस अगस्त 2017 का जो पेपर था, पहला जो आपकी शिफ्ट का, तो वो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हेलो दोस्तों नमस्कार, MCC CLASSES में साथियों आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं जो आपका पेपर है ये है आपका अगले दिन का आ गया, यानी कि 20 तारीख का जो पेपर हुआ था, है ना, मॉर्निंग शिफ्ट का यानी पहली शिफ्ट का हम देखने वाले दोस्तों। तो जल्दी से बिल्कुल थोड़ा सा लाइक और शेयर आपको करना पड़ेगा दोस्तों, है ना, बहुत कम शेयर हो रहा है वैसे, और बहुत सारे लोग बहुत प्यार भी दे रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। और आप अभी तक हमारे Teligram channel से नहीं जुड़े तो उससे भी आप जुड़ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, है ना। इसमें जो जीके के क्वेश्चन के अलावा जो मैथ्स के कुछ बीच में आ जाते हैं तो वो भी आप थोड़ा देखते रहिए, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। तो पहला प्रश्न आता है मेरे दोस्तों हमारे सामने कि क्षेत्र के संदर्भ में इनमें से कौन सा सबसे बड़ा महाद्वीप है, यानी कि सबसे बड़ा जो महाद्वीप है दोस्तों आप जानते हो एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है। ठीक है, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। जो एशिया महाद्वीप है ना दोस्तों, ये आपका भूमध्य सागर से, अंध महासागर से, आर्कटिक महासागर से, प्रशांत महासागर से और हिंद महासागर से टच है, है ना, मतलब इनसे घिरा हुआ है। मैं बता दूं एक बार और, भूमध्य सागर, अंध महासागर, आर्कटिक महासागर, प्रशांत महासागर और नीचे आपका हिंद महासागर, इनसे घिरा हुआ है। दूसरी बात करें जनसंख्या और क्षेत्रफल यानी कि आकार, दोनों की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है दोस्तों एशिया महाद्वीप। एशिया महाद्वीप में ही अपना भारत देश आता है। ठीक है, दूसरी बात मैं कर दूं, जैसे आपका एशिया महाद्वीप है दोस्तों, माना कि ये एशिया महाद्वीप यहाँ पे आपका, तो ये क्या है कि इसके थोड़ा जो पश्चिम जो दिशा है ना, यहाँ पे यहाँ पे आपका यूरोप आता है दोस्तों। कौन सा आता है दोस्तों? यूरोप महाद्वीप आता है। तो ये यूरोप और ये एशिया हो गया, तो इन दोनों को क्या है कि कई बार जोड़ के जो नाम लेते हैं ना दोस्तों, यूरेशिया नाम लेते हैं। क्या लेते हैं दोस्तों? यूरेशिया नाम। तो ये नाम भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। दोनों के जोड़ के है ना, एशिया और यूरोप को मिलाकर कभी कभी यूरेशिया भी कहा जाता है। ये चीज़ जानकारी आपको होना चाहिए दोस्तों। दूसरे प्रश्न की हम बात करते हैं दोस्तों, जर्मन जमनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो जो जमनी नदी है ना दोस्तों, ये बहुत बार आया है, जो सागर यानी सागर जिला है, यहीं से जमनी नदी का उद्गम होता है। और जमनी नदी दोस्तों बेतवा जो नदी है ना, इसकी सहायक नदी है। किसकी सहायक नदी दोस्तों? बेतवा नदी की सहायक नदी है, है ना। जमनी नदी की लंबाई लगभग 201 किलोमीटर है, ये भी आपको याद होना चाहिए दोस्तों। ये सागर जिले से बहती हुई जो निकलती है ना, तो ये निकलते हुए दोस्तों आपकी बेतवा नदी पे मिलती तो है, लेकिन जो निवाड़ी जिला है, निवाड़ी जिला की जो ओरछा तहसील है ना, बावन जिला निवाड़ी, उसकी ओरछा तहसील है, वहाँ पे जाके बेतवा नदी में जाके ये मिल जाती है। तो ये चीज़ याद रखना। और आमतौर पर यहाँ पे पानी भरा रहता है अधिकतर, ठीक है, अच्छी खासी नदी बहने वाली नदी है, क्योंकि बेतवा नदी से लगी हुई है। फिर अगला प्रश्न आता है, किसी प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो जो किसी भी प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति का अधिकार किसे दोस्तों? राष्ट्रपति को, ठीक है। यह एक कार्यपालक शक्ति दोस्तों जो कि राष्ट्रपति के पास है अनुच्छेद बावन के तहत, इसी के तहत वो राज्यपाल की नियुक्ति करता है। तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। और वर्तमान मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है, कमेंट में आंसर दीजिएगा। अगला प्रश्न आता है यहीं पे कि किस पर्वत के तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है? तो यानी कि तिब्बत नाम है दोस्तों, तिब्बती नाम का अर्थ विश्व की देवी माँ है, ये माउंट एवरेस्ट है ना, तिब्बत टच है दोस्तों। तो माउंट एवरेस्ट आप जानते हो जिसकी ऊंचाई कितनी, आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर, ठीक है। या फिर कई जगह अट्ठासी अड़तालीस भी आपको मिलेगी, तो कंफ्यूज मत होइएगा, है ना, अधिकतर अट्ठासी पचास इसकी लंबाई यहाँ पे ऊंचाई मानते हैं। दूसरी बात करें दोस्तों, दस पाँच के नाम से भी इसे जानते हैं, यानी कि जो रोमन लिपि है ना, दस लिखते हैं और ये पाँच लिखते हैं, दस पाँच के नाम से भी इसको हम जानते हैं, ये चीज़ भी आपको याद होनी चाहिए। किसको? माउंट एवरेस्ट को, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट जो पर्वत है इसका तिब्बती नाम क्या है दोस्तों? विश्व की देवी माँ, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न आता है दोस्तों, ख्याल गायन के लिए विख्यात इंदौर घराने की स्थापना किसने की? तो ये की थी दोस्तों आमिर खान ने, ठीक है। और आमिर खान को दोस्तों 1967 में दोस्तों संगीत नाटक अकादमी द्वारा पुरस्कृत किया गया। 1971 के आसपास दोस्तों इनको पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो ये आपको याद रखना है, जो इंदौर घराना है दोस्तों, ये ना ख्याल गायक के जो है वो आमिर खान है, ठीक है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2016 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको मिला? तो आप लोग जानते होंगे दोस्तों के विश्वनाथ को ये मिला था। अब मैं बात करूं जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है दोस्तों फिल्म इंडस्ट्री के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, यानी फिल्म का सबसे बड़ा जो पुरस्कार है यही है। इसकी स्थापना 1969 में की गई थी, उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसके तहत दोस्तों 10 लाख रुपए की राशि दी जाती है। पहला किसको मिला? तो पहला मिला था देवी का रानी रोनिक को मिला था। वर्तमान यानी कि 2019 का जो मिला था वो मिला था अमिताभ बच्चन जी को, है ना। इससे पहले आप पहले जानते हो विनोद खन्ना को भी ये मिल चुका है। और ये नंबर दिया गया था छाछठवें नंबर का अमिताभ बच्चन को, ये भी आपको याद रखना है मेरे दोस्तों।
अगला आता है ताप्ती नदी का मूल स्रोत कहाँ है? तो दोस्तों बैतूल जिले की मुल्ताई से यह नदी निकलती है। कहाँ से? बैतूल के मुल्ताई से नदी निकलती है, सतपुड़ा पर्वत की श्रेणी से निकलती हुई दोस्तों 724 किलोमीटर ये दूरी नापती है। और लास्ट में जाके दोस्तों ये कहाँ पे, जो खंबात की खाड़ी है अरब सागर में, यह अपना डेल्टा वो बनाती है एस्चुरी। मध्य प्रदेश की दो ही नदियां ऐसी जो एस्चुरी बनाती है, एक नर्मदा नदी है, ठीक है, दूसरी आपकी ताप्ती नदी है, है ना। एस्चुरी को ज्वारंद मुख भी बोलते हैं, ये चीज़ भी आपको याद होना चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। और सूरत जो है, है ना, गुजरात का सूरत भी इसी नदी के किनारे है, जो मुख्य शहर है। अगला आता है बोरी घाटी अभ्यारण्य किस जिले में? तो ये पड़ता है होशंगाबाद, यानी होश उड़ जाएंगे अगर बोरी उठाओगे तो आज, ठीक है, बात समझ में आ रही है ना, ऐसे आप याद रख लीजिएगा। और इसका क्षेत्रफल लगभग 518 वर्ग किलोमीटर है, ये भी आपको याद रखना है। सभी प्रकार के जीव जंतु यहाँ पे रहते हैं। और होशंगाबाद में ही दोस्तों आप जानते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य सतपुड़ा, है ना, ये भी आपको याद होना चाहिए। तो बोरी घाटी अभ्यारण्य सतपुड़ा जिले में हो गया, 518 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं दोस्तों, सिस्टर निवेदिता के नाम से किसे जानते हैं? तो सिस्टर निवेदिता के नाम से जानते हैं दोस्तों मार्गरेट नोबल को, ठीक है। मुख्यतः ये दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी हैं, उनकी शिष्या है, ठीक है। और इनका जन्म आयरलैंड में हुआ था, है ना, अठारह सौ उनसठ के आसपास जन्मी थी। आयरलैंड की राजधानी दोस्तों डबलिन है, ठीक है, यूरो यहाँ पे मुद्रा चलती है। दूसरी बात करें यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो माइकल डी हिकिंग्स है, है ना, तो हिकिंग से याद रख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ के प्रेसिडेंट है राष्ट्रपति। हमारे यहाँ के राष्ट्रपति कौन है जानते होंगे दोस्तों, कौन है जल्दी से कमेंट कर सकते हैं, बताऊं मैं तो जानते हैं दोस्तों रामनाथ कोविंद जी, जो कि हमारे वर्तमान राष्ट्रपति हैं। और जो राष्ट्रपति महोदय हैं वो हमारे चौदहवें नंबर के हैं दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। और भारत के प्रथम नागरिक भी हमारे वही है। दूसरे प्रश्न की बात करें, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग के अध्यक्ष वही रहता है जो वर्तमान में प्रधानमंत्री दोस्तों। तो हमारे प्रधानमंत्री वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी हैं, ये भी आपको याद रखना है। दूसरी बात करें दोस्तों, नीति आयोग का नाम आया तो इसकी स्थापना जो की गई थी, घोषणा तो 2000 अ, अ, कब की गई थी, 2014 में की थी, 15 अगस्त 2014 को। और ये स्थापना हो गई इसकी 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना कर दी गई, है ना। नरेंद्र मोदी जी इसके अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष है दोस्तों यहाँ के राजीव कुमार, ठीक है। दूसरी बात करें, सीईओ का नाम भी यहाँ पे आता है, सीईओ है दोस्तों अमिताभ कांत, ये आपको याद रखना है। इसमें तीन सदस्य मुख्यतः और बाकी सदस्य भी आते हैं जो मंत्रिमंडल में, जैसे गृह मंत्री हो गया, वित्त मंत्री हो गया, इस प्रकार से और भी सदस्य। मुख्यतः तीन सदस्य याद रखना, एक तो है वी के पॉल, कौन है दोस्तों, V K Paul, doctor V K Paul है। रमेश चंद है, रमेश चंद, ठीक है, दो गए वी के पॉल, रमेश चंद, और एक और है दोस्तों जिनका नाम है शाश्वत, वी के शाश्वत दोस्तों, कौन है, वी के शाश्वत, ये भी नाम आपको याद रखना है, ठीक है, कई बार पूछ लेता है, ठीक है। नीति आयोग का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली है। इसने किसके स्थान लिया, इसने लिया दोस्तों योजना आयोग का, और ये गैर संवैधानिक एक संस्था है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नीति आयोग का फुल फॉर्म है राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था, ये आपको याद रखना है, है ना, national institution of transforming transforming India, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आता है दोस्तों, ऑस्कर जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे भानु अथैया थी। कौन थे दोस्तों? भानु अथैया, है ना, कोल्हापुर से ही थे, ये भी आपको याद रखना है। और ऑस्कर पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट प्रश्न आता है राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, देहरादून में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी है ना, उत्तराखंड की राजधानी यानी कि देहरादून इसे ही बोलते हैं दोस्तों। चलिए उत्तराखंड पे चलें, आप बोले थे, चलिए आप एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा, बाकी मैं आपको बता देता हूँ, है ना। तो देहरादून की हम बात करें दोस्तों यानी कि उत्तराखंड, तो उत्तराखंड जो राज्य है दोस्तों यहीं पे आपकी गंगा नदी भी बहती है, है ना। किस शहर के किनारे? तो हरिद्वार, यहीं पे कुंभ का मेला भी लगता है, तो ये भी आपको याद होनी चाहिए दोस्तों। और एक बात तो बता दूं, यहाँ पे एक राजधानी और बना दी गई है जिसका नाम है गैरसैंण। क्या नाम है दोस्तों? गैरसैंण राजधानी बना दी गई है यहाँ की, और देहरादून भी राजधानी है, ठीक है। बेबी रानी मौर्य यहाँ के राज्यपाल है, तो राज्यपाल महोदय महोदया, और त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ के मुख्यमंत्री है। तो इतनी चीज़ आपको याद होनी चाहिए, है ना। दूसरी मैं बात करूँ दोस्तों, यहीं के जो मुख्य न्यायाधीश है आपके, है ना, यानी कि आपका जो लगता है वो तो आपका लगता है वैसे क्या बोलते हैं उसको, आ, जो मतलब ये हाई कोर्ट जो है दोस्तों आपका वो लगता है जो नैनीताल है, है ना, नैनीताल में यहाँ का हाई कोर्ट लगता है दोस्तों, तो ये आपको याद रखना है। और दूसरी बात है यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश है उनका नाम दोस्तों मैं थोड़ा सा भूल रहा हूँ, अगर किसी को याद हो तो कमेंट में ज़रूर कीजिएगा, है ना। चलिए बाकी अपन देखेंगे, नैनीताल में यहाँ पे हाई कोर्ट लगता है, है ना, रंगनाथ, रंगनाथ, हाँ रमेश रंगनाथ करके है दोस्तों, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। जहाँ पे आ जाते हैं अपन जिक्र करेंगे, बाकी आप है ना मुख्यमंत्री, राज्यपाल और गवर्नर एक लिस्ट बना लीजिए और इनको याद कर लीजिएगा ना, राजधानी सहित, ठीक है। दूसरा प्रश्न अपन बात करते हैं दोस्तों, है ना, ये पासे वाले प्रश्न आपको अच्छे से याद रखना है मेरे दोस्तों, डाइस वाले। अगला प्रश्न आता है प्राचीन संगीत कला का विद्वान सदैव से किन्हें कहा जाता है? तो तानसेन को कहते हैं दोस्तों। मैं बता चुका हूँ ग्वालियर के रहने वाले हैं, ग्वालियर में बेहट नामक स्थान है, इनके जो गुरु का नाम है मोहम्मद गौस का मकबरा भी वहीं, तानसेन का मकबरा बना है वहीं पे मकबरा बना है ग्वालियर में। ग्वालियर में ही ग्वालियर का किला है, है ना, या भारत किलो का रत्न भी कहते हैं, जिब्राल्टर ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, सूरज सिंह ने इसको बनवाया था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरी बात करते हैं दोस्तों, यहीं पे अगला जो प्रश्न आता है उसकी बात करेंगे दोस्तों। ये पुस्तक है आपको याद रखना है, अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभवम, रघुवंशम जैसी अनेक पुस्तकें कालिदास ने लिखी है। 10वीं क्लास में संस्कृत का निबंध है, उसमें लास्ट पेज में आपको दे रखा है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, और हालांकि आपको याद होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। कालिदास दोस्तों गुप्त वंश के हैं, ये आपको याद रखना है, और उज्जैन से थे, ठीक है, कहाँ से थे? उज्जैन से थे। अगला प्रश्न आता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। तो दोस्तों ये मनाते हैं 24 जनवरी। मैं आपको ये वीडियो दे चुका हूँ दिवस वाले, देखिए आप खुद देख रहे होंगे एक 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 ना एक दिवस आ ही रहा है हर पेपर में। आज तीसरा हम पेपर देख रहे हैं, तीसरे पेपर में दे रखा है। तो ये लिस्ट मैंने विविध वाला बना के दे रखी है दिवस वाली, तो वो आप वहाँ से प्लीज़ पढ़िएगा और हमारे चैनल को थोड़ा शेयर कर दीजिए दोस्तों जल्दी से, है ना।
है ना। तो चलिए आगे बात करते हैं 2016 में ये खेल कूद वाले आप देख लेना, पुराना पेपर हो गया थोड़ा सा इसलिए, ठीक है। अभी नए कोरोना के चक्कर में हम बता नहीं पा रहे हैं आपको कहाँ कैसे चल रहा है, जैसे अपडेट आती है खेलकूद का एक लेक्चर अलग बना देंगे। भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश की बात करी भारत के, तो ये बात करी सुप्रीम कोर्ट के दोस्तों, तो कौन है? हीरालाल जे कानिया, इनका नाम याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न आता है उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय, तो दोस्तों ये गोरखपुर में है, गोरखपुर उत्तर प्रदेश दोस्तों। किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है? तो हमारे योगीनाथ है, योगी योगी जी हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, इन्हीं का ये विधानसभा क्षेत्र है, ये भी आपको याद रखना है, है ना। गोरखनाथ मंदिर है, उन ट्रस्ट के भी ये अध्यक्ष है, है ना, तो ये चीज़ भी आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, आनंदीबेन पटेल यहाँ की राज्यपाल है और योगी आदित्यनाथ जी कौन है दोस्तों, यहाँ के मुख्यमंत्री है। दूसरी मैं बात करूँ दोस्तों, जो हाई कोर्ट लगता है इलाहाबाद हाई कोर्ट लगता है, और इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश है वो है गोविंद माथुर। कौन है मेरे प्यारे साथियों? गोविंद माथुर है, ठीक है। और यहाँ की खंडपीठ है लखनऊ लगती है, ठीक है, और मुख्य खंडपीठ प्रयागराज, तो प्रयागराज और लखनऊ होगी दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न आता है वंदे मातरम इनके द्वारा लिखा गया है, तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा यह वंदे मातरम अपना लिखा गया था दोस्तों, आपको याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला प्रश्न आता है दोस्तों, और भी प्रश्न यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये मैथ्स रीजनिंग के प्रश्न लगा लेना भी आप लोग, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आता है राष्ट्रीय विज्ञान का जो 103वां सत्र हुआ था वो कहाँ हुआ था? ये मैसूर में हुआ था। अब मैं बता दूं दोस्तों सातवें नंबर का, सातवां नहीं एक सौ छठवें नंबर का, एक सौ छठवें नंबर का जो हुआ था वो जालंधर पंजाब में हुआ था, ये आपको याद रखना है दोस्तों। और किसी ना किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में होता है। मनोज चक्रवर्ती ने यहाँ के जो अध्यक्षता की थी, ये आपको याद होना चाहिए। दूसरी बात करूँ दोस्तों, 106 के बाद में आता है 107। ये जो 107वां जो होने वाला था ना वो बेंगलुरु में होने वाला था 2020 का, और 2021 का भी डिसाइड है वो पुणे में होगा, महाराष्ट्र के में, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद होना चाहिए, इनके अध्यक्ष अभी डिसाइड नहीं किए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे हम प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपके प्रश्न कंप्लीट होते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों साथियों, प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अन्यथा ना कीजिए। और आपको जो कमी लगती है ना वो भी आप हमें बताइए थोड़ा, ठीक है, तो हम उस चीज़ में और सुधार करें, आपके लिए अच्छी चीज़ें लाएं दोस्तों, क्योंकि इस बार आर या पार की लड़ाई है अपनी MP पुलिस में। धन्यवाद साथियों, टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल जुड़ना ना भूलें और धन्यवाद दोस्तों।